स्वीट्स, we all love them. इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बेसन बर्फी बनाने की रेसिपी. ये एक क्विक और इजी रेसिपी है. और इसे बनाने के लिए हमें किसी एक्स्ट्राओर्डिनरी इंग्रीडियन्ट की भी ज़रूरत नहीं है. यूज्वली सबके किचन में ये इंग्रीडियन्ट्स आसानी से अबेलिबल होते ही हैं. जैसे बेसन, घी, चीनी. इस स्वेट इश को बनाने के लिए हमें सिर्फ 5 इंग्रीडियन्ट्स की ज़रूरत है. बेसन दो कप, चीनी दो कप, घी एक कप, तेल आधा कप और पानी एक कप. कार्निश करने के लिए हम चॉप्ट आलमेंट्स या पिस्टा का इस्तमाल करेंगें. एक बात का खास खयाल रखना है, मैंने इंग्रीडियन्ट्स के लिए जो भी मेजर्मेंट्स बताया है, इसके लिए एक ही कप का यूज़ करना है. सबसे पहले बेसन को ड्राइ रोस्ट कर लेगे. मीडियम फ्रेम पर कंटिनूसली स्टॉर करते रहना है, जब तक बेसन का कलर स्लाइटली गॉल्डेन हो जाए. जैसे ही बेसन का कलर चेंज होकर स्लाइटली गॉल्डेन हो जाएगा, हम फ्लेम को आफ कर देंगे और रोस्टेट बेसन को साइट में रख देंगे. इसका यूज अब हमें बार्वे है. नेक्स्ट हमें कड़ाई लेंगे, उसमें ओयल और गी को मिक्स करेंगे और उसे लो फ्लेम में हीट करेंगे. गी और ओयल के मिक्स्टर को हमें थंडा नहीं होने देना है, इसलिए हम गैस पर लो फ्लेम पर ही इसे रखेंगे. अब हम तयार करेंगे शुगर सिरप, उसके लिए हम एक कड़ाई में लेंगे दो कब चीनी और उसका आधा, यानि के एक कब पानी. और मीडियम फ्लेम में कंटिन्यूजली स्टर करते हुए हम चीनी को पानी में डिसॉल्व करेंगे. शुगर की डिसॉल्व हो जाने के बाद नेक्स्ट, शुगर सिरप में बबल्स आने रखेंगे. शुगर सिरप की वन स्टरिण कनसिस्टेंसी होनी चाहिए और उसे चैक करने के लिए हम अपने थंब और इंडेक्स फिंगर के बीच में एक ब्रॉप शुगर सिरप लेंगे और चैक करेंगे ये एक स्ट्रिंग बन रहा है या नै. पर्फेक्ट वन स्ट्रिंग कंसिस्टेंसी वाला शुगर सिरप अब तयार हो चुका है जो बेसन हमने रोस्ट करके रखा हुआ था अब हम उसे धीरे धीरे इस शुगर सिरप में अड़ करें हमें कॉंटिन्यूसली स्टर करते रहना है सो दाट ये बेसन शुगर सिरप में अच्छे से मिक्स हो जाए और इसमें पिल्खुल भी लंग्स नार है हमने यहां रोस्टेट पेसन का यूज़ किया है रोस्टेट पेसन का जो अरोमा होता है वो खाफी अच्छा होता है अगर हम उसे बिना रोस्ट के हुए पेसन से कंपेर करें तो इस मिक्सचर का कलर दीरे-दीरे चींज होकर प्राउन हो रहा है हमने जो ऑईल और गी का मिक्स लोग में पर रखा हुआ है अब हम दीरे-दीरे उसे इस मिक्सचर में एड़ देंगे अब आप देख सकते हैं इसमें दीरे-दीरे बबल्स आने लगे हैं काफी अच्छा अरोमा आ रहा है इस मिक्सचर से वैसे तो पेसन को हमने पहले रोस्ट कर लिया था पर गी और ओयल का जो हॉट मिक्सचर हम इसमें एड़ कर रहे है उससे पेसन अच्छे से कुख हो जाएगा और उसी की वज़े से इस मिक्सचर का इतना अच्छा अरोमा आ रहा है मीडियम फ्लेम पर हमें से कॉनिटी मुज़ी स्टर करते रहें कि जब तक ही एक तिक पेस्ट नहीं तयार हो जाता अब यह बिल्कुल अच्छे से पेस्ट तयार हो चुका है अब हम जल्दी से एक प्लेट को घी से अच्छे से ग्रीज कर लेंगे जिसमें हमें बल्फी को सेट करना है इस तरीके से चारो तरफ से अच्छे से घी को स्प्रेट करेंगे अब हम बल्फी के मिक्स्चर को तयार किये हुए ग्रीस्ट प्लेट में ट्रांसफर कर देंगे और इवनली उसे स्प्रेट कर लेंगे चॉप्ट अल्मेंट्स से गार्निश करेंगे आप अल्मेंट्स की जगह पे किसी भी और ड्राइफूट का यूज कर सकते हैं तीस मिनिट रूम टेंपरेचर पे रखने के बाद हम इसे स्क्वार या रेक्टेंगल शेप्स में कट कर लेगे दो घंटे बाद अन्मोल्ड कीजिए और सर्व कीजिए जैसा मैंने बताया है यह एक एजी और विक रेसीपी है इसे कम और एजी अवेलिबल इंग्रीडियेंट्स के साथ बनाया जा सकता है इस रेसीपी को ज़रूर प्राइ कीजिए और अपना फीडबाक मुझे कॉमेंट करके बताईए तक है विए और अपनाया बनाया जाए जाली और अपनाया जाए चाहिए प्राइब और शुर्ड कीजिए और प्राइब प्राइब विए गर जानल